Welcome back बच्चों, स्टडी टाइम 11 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके अपने चैनल पे आपका बहुत स्वागत है। और आज आप देख रहे हो कि aerobic और anaerobic respiration में क्या डिफरेंसेस होते हैं। ठीक बच्चों, आप सभी ने I hope आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे आपको लेटेस्ट साइंस के जितने भी अपडेट्स हैं वो आपको मिलते रहें समय पर। चलिए स्टार्ट करते हैं aerobic respiration और anaerobic respiration के बारे में, जिनको आप कहते हो वायवीय श्वसन हिंदी में और अवायवीय श्वसन। क्या होते हैं ये वायवीय श्वसन, aerobic और anaerobic अवायवीय श्वसन? देखिए, aerobic respiration और anaerobic respiration में अंतर है। पहले हम एक एक करके क्लियर करते चलेंगे। ठीक, पहले aerobic respiration के बारे में आप जान लीजिए। देखिए, aerobic respiration takes place in the presence of oxygen. Aerobic से आपको समझ में आ ही रहा होगा air, in the presence of air, तो air means oxygen. Aerobic respiration वो होता है जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है। ठीक, it takes place in the presence of oxygen and complete oxidation of food takes place. यहाँ पे फूड का जो होता है ऑक्सीडेशन, वो कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है और large amount of energy is released. Large amount of energy is released, it means 38 ATP. सबसे ज़्यादा energy रिलीज होती है, 38 ATP release होती है। ATP का फुल फॉर्म क्या होता है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और इसका एंड प्रोडक्ट क्या होता है, यानी कि सबसे लास्ट में जो प्रोडक्ट बनता है वो क्या होता है? carbon dioxide होता है और water होता है। क्लियर हो गया aerobic respiration का। Aerobic respiration ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है और फूड का कंप्लीट ऑक्सीडेशन हो जाता है। सबसे ज़्यादा energy यहाँ पर रिलीज होती है, that is 38 ATP, और इसका एंड प्रोडक्ट होता है carbon dioxide और water. Now we are talking about now we are talking about anaerobic respiration. Anaerobic respiration के बारे में बात करेंगे तो क्या होगा, ये anaerobic मतलब in the absence of oxygen, यहाँ पे ऑक्सीजन की क्या है, अनुपस्थिति है, और incomplete oxidation of food, just इसका अपोजिट हो रहा है, aerobic का अपोजिट है यहाँ पर। Anaerobic respiration जो होगा वो ऑक्सीजन के अब्सेंस में होगा, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होगा, और यहाँ पे जो फूड का ऑक्सीडेशन हो रहा है वो कैसा होगा, इनकम्प्लीट होगा। क्या होगा, इनकम्प्लीट। और यहाँ पे जो energy रिलीज होगी वो क्या होगी, लेजर अमाउंट होगी, कम मात्रा में energy रिलीज हो रही है, कितनी, टू ATP. और यहाँ का एंड प्रोडक्ट जो होगा वो carbon dioxide. देखिए प्लांट में और एनिमल में अलग-अलग, अ, एंड प्रोडक्ट इसके बनेंगे। एंड प्रोडक्ट अगर हम बात करेंगे प्लांट्स में तो carbon dioxide और एथिल अल्कोहल बनता है, और अगर हम बात करेंगे एनिमल टिश्यूज़ में तो carbon dioxide और lactic acid बनता है। क्लियर हुआ aerobic respiration और anaerobic respiration? I hope आप दोनों, आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इन दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं, aerobic में और anaerobic respiration में। ये कुछ, ये, अ, डिफरेंसेस, ये वाला क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर ही बोर्ड एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि aerobic respiration में और anaerobic respiration में क्या डिफरेंसेस हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि aerobic it means in the presence of air, anaerobic it means in the absence of air, ठीक। और ये aerobic में ऑक्सीडेशन, फूड का ऑक्सीडेशन जो होगा वो कंप्लीट होगा, anaerobic में फूड का ऑक्सीडेशन इनकम्प्लीट होगा। और aerobic में 38 ATP energy release होगी, जो सबसे ज़्यादा अमाउंट में energy रिलीज होती है। और anaerobic में क्या होता है, सबसे कम energy रिलीज होती है, इसका मतलब 2 ATP energy release होती है। Aerobic का एंड प्रोडक्ट होता है carbon dioxide और water, और anaerobic का जो एंड प्रोडक्ट होता है वो प्लांट्स में carbon dioxide और एथिल अल्कोहल होता है, और एनिमल्स में carbon dioxide और lactic acid होता है। बच्चों I hope आपने ये वीडियो एंजॉय किया होगा और अच्छे से आपको ये टॉपिक भी अब क्लियर हो गया होगा। अब आप कभी नहीं भूलोगे aerobic respiration में और anaerobic respiration में क्या अंतर है। तो बच्चों कीप वॉचिंग, uh, this video और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thanks for watching.